Hello all and welcome to Recognition IAS. GS revision series में हम लोगों ने दो सेशंस देखे थे और उसमें कुछ क्वेश्चंस Art and Culture के हम लोगों ने डिस्कस किए थे, पास्ट ईयर क्वेश्चंस के, और उसी के बेसिस पर हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं कि कैसे हमें आंसर राइटिंग करना चाहिए और कुछ कंटेंट भी हम लोग डिस्कस कर ले रहे हैं और how to write answers based on the knowledge that you have and how to manage all those content जो आपके पास में है उनके बारे में ही बेसिकली हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। और इस सेशन को लाइव थोड़ा सा होने में प्रॉब्लम हो रही है टाइम कंस्ट्रेंट की वजह से, तो recorded sessions we will upload and recorded session के ही बेसिस पर आप यहाँ पर अपने जो भी डाउट्स हैं वो पूछ भी सकते हैं, प्लस साथ ही साथ में क्या है कि आप uh, इस सीरीज़ को यूज़ भी कर सकते हैं। ठीक है, so let us start first. तो हमारा जो क्वेश्चंस है जो अभी तक हम लोगों ने डिस्कस कर लिया उसके आगे हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। So our first question is related with the Tandav dance. Tandav dance, यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि discuss the Tandav dance as recorded in the early Indian inscriptions. देखिए, सबसे पहले तो क्या है कि आपको ये पता होना चाहिए कि क्वेश्चन में बोल क्या रहा है। क्वेश्चन में दो चीज़ें हैं, वन इज़ तांडव डांस के बारे में और दूसरा पूछा गया है कि इंडिया में कोई अगर इंस्क्रिप्शंस हैं तो उसमें क्या कुछ मेंशन किया गया है, नहीं किया गया है, यानी कि जो भी इंस्क्रिप्शन में चीज़ें लिखी गई हैं तांडव डांस के बारे में, हमें उसी के बारे में बात करना है। सो, अब यहाँ पर आपके पास में क्या-क्या ऑप्शंस हैं, मत-, मतलब कि आप क्या-क्या चीज़ें लिख सकते हैं अपने आंसर्स में। एक तो आप क्या है अपने इंट्रोडक्शन की शुरुआत कर सकते हैं डांस फॉर्मेट को लेकर के, या फिर आप बात कर सकते हैं यहाँ पर अगर कोई लिटरेचर अगर आपके पास में हो जहाँ पर कुछ डांस फॉर्मेट के बारे में बात किया गया हो, जैसे कि आप याद कर सकते हैं, मतलब कि लिख सकते हैं एक, अ, नाट्य शास्त्र के बारे में। तो दिस इज़ नाट्य शास्त्र के बारे में, ठीक है, शास्त्र के बारे में आप यहाँ से शुरू कर सकते हैं। ठीक है, नाट्य शास्त्र में आप यहाँ पर जैसे दो तरीके की टा-, डांस फॉर्मेट है, एक है आपका जो तांडव डांस है और दूसरा इसी तरीके से लस्य डांस होती है। तो बेसिकली ये जो लस्य डांस है और तांडव डांस है, इनके बारे में यहाँ पर नाट्यशास्त्र में बेसिकली लिखा गया है। एक तो ये हो गई। दूसरी चीज़ आप यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं तांडव के बारे में। तो दिस इज़ तांडव डांस, आखिर में इसका मतलब क्या चीज़ होता है और फिर यहाँ पर क्या चीज़ें हैं। तीसरी चीज़ आप क्या लिखा सकते हैं, आप यहाँ पर दिखा सकते हैं कि आखिर में यह तांडव की सिग्निफिकेंस क्या है या फिलॉसफी क्या है। तो philosophy of this Tandav dance, इसके बारे में आप दिखा सकते हैं। शैविज़्म के बारे में अगर आप कनेक्ट करना चाहें तो यू कैन कनेक्ट, तो ये हो गई। और लास्ट में आप दिखा सकते हैं कि आखिर में क्या हमारे पास कोई ऐसा आर्किटेक्चर है या फिर क्या हमारे पास कोई ऐसी, मतलब कोई एक ऐसी चीज़ जिसके बेसिस पर हम इस तांडव डांस को बता सकें कि yes this is being mentioned here, या फिर ये चीज़ जो होती है यहाँ पर मेंशन की गई है, ये चीज़ें लिखी गई हैं। तो ये बेसिकली आपके पास में चार चीज़ें हैं और इन चार चीज़ों के ही बेसिस पर आपको आंसर राइटिंग करना होगा। So what you can do, You can write, आपका जो इंट्रोडक्शन है वो नाट्यशास्त्र से शुरू हो सकता है। नाट्यशास्त्र के बारे में आप बता सकते हैं यहाँ पर कि जो हमारी पूरी की पूरी डांस फॉर्मेट है वो नाट्यशास्त्र से बेसिकली नृत्य के लिए, डांस फॉर्मेट के लिए है। ये एक, एक तरीके का ये शिलापद्दीकरम है या फिर संगम, आप संगम बोल सकते हैं इसको। अब यहाँ पर दो तरीके की डांस बताई गई है, मेंशन किया गया है। एक डांस के मेंशन किया गया है तांडव डांस के बारे में जो कि बेसिकली शिवा करते थे, और दूसरा जो डांस फॉर्मेट बताया गया है वो लस्य डांस फॉर्मेट किया गया है जो बेसिकली पार्वती जी का कहना था कि पार्वती जी ने किया है। अब यहाँ पर जो हमारे शिवा हैं उन्होंने जो डांस फॉर्मेट, जो देखिए आपका इंट्रोडक्शन यहीं पर फिनिश हो गया वैसे। अब आप क्या है, अगर आप चाहें तो फिर इसके बारे में आप चीज़ों के बारे में बता सकते हैं कि ये जो बेसिकली डांस फॉर्मेट है, this is actually significance of, this is significance of energy. और ये जो सिग्निफिकेंस ऑफ एनर्जी है ये बेसिकली कॉस्मिक एनर्जी के बारे में बात की जाती है। तो this is basically the cosmic energy का पार्ट हो गया। डांस जो होता है वो एक तरीके का एनर्जी ही होता है, ये एक तरीके से, अम, शोकेस ऑफ एनर्जी आप बोल सकते हैं कि जो भी डांस फॉर्मेट में चीज़ें निकल करके आती है। तो ये हो गया आपके पास में जो आपकी, अ, बेसिक चीज़ें हो गई। अब यहाँ पर तांडव डांस के बारे में आप बता सकते हैं जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया कि this is Shiva का, और यहाँ पर क्या है कि कॉस्मिक एनर्जी को सिग्निफिकेंट मतलब, अ, कॉस्मिक एनर्जी को शो करने के लिए, कॉस्मिक एनर्जी को एक तरीके से एक फॉर्मेट से दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के लिए ये की गई है। अब यहाँ पर नेक्स्ट थिंग आती है what is the philosophy behind it. तो आपको पता होना चाहिए कि जो बेसिकली तांडव डांस है वो एक सिंबलाइजेशन है किस चीज़ का, डिवाइन एक्शंस का। तो दिस इज़ डिवाइन एक्शंस का बेसिकली एक सिंबलाइजेशन है, यानी कि ये कुछ सिंबल्स है जो बताता है कि आखिर में, अ, what is, what exactly is the philosophy of Shiv Purana. In fact ये जो एक्शंस है हमें शिव पुराण में मिलते हैं। तो this is Shiva Puranas. Shiv Purana में बेसिकली पांच चीज़ें मिलती हैं, फाइव डिवाइन एक्शंस आप बोल सकते हैं इसे, जो हमें मिलती हैं, या फिर फाइव ड्यूटीज़ भी इसको बोल सकते हैं। जैसे एक ड्यूटी है जिसको बोलते हैं सृष्टि, तो this is सृष्टि। सृष्टि मतलब हो गया एक तरीके से कह लीजिए कि क्रिएशन, ठीक है, सृजन करना, तो दिस इज बेसिकली क्रिएशन हो गया। सेकेंड थिंग आप बोल सकते हैं स्थिति, तो दिस इज स्थिति। ये स्थिति जो होती है वो बेसिकली प्रिजर्वेशन है, तो प्रिजर्वेशन को लेकर के, तो दिस इज प्रिजर्वेशन, प्रिजर्वेशन। तो सृष्टि हो जाती है हमारे पास, स्थिति हो जाती है हमारे पास, फिर हमारे पास हो जाती है लय, और लय का मतलब होता है डिस्ट्रक्शन करना, तो दिस इज डिस्ट्रक्शन हो जाती है। लय के बाद में आप कह सकते हैं यहाँ पर कि, अ, तिरोभाव हो जाती है, तो दिस इज बेसिकली तिरोभाव। तिरोभाव का मतलब आप सिंपल ये समझ सकते हैं कि रिवाइवल करना, किसी चीज़ को जो होती है वो रिवाइवल करना। ये सारी चीज़ें देखिए आप, अ, नितिन सिंघानिया बुक से रेफर कर सकते हैं। So basically this is revival करना किसी चीज़ को। और लास्टली आ जाती है आपकी अनुग्रह।
तो this is अनुग्रह करना, या फिर आप कह सकते हैं किसी को सेल्वेशन प्रोवाइड करना, तो दिस इज बेसिकली सेल्वेशन। तो these are the five duties of you can say Tandav dance. और ये जो तांडव डांस है दिस इज बीइंग मेंशन, मतलब कि ये जो फाइव ड्यूटीज हैं it is being mentioned in Shiva Purana. तो ये बेसिकली आपको दिखाना होगा जब आप आंसर लिखेंगे, अपनी फिलॉसफी अबाउट तांडव डांस के बारे में आप दिखा सकते हैं। अब यहाँ पर आती है आर्किटेक्चर के बारे में। क्या ऐसी आर्किटेक्चर, मतलब ये जो आपकी, अ, तांडव डांस है, क्या इसके बारे में मिलता है? अब देखिए ऐसा क्या है कि डायरेक्ट कहीं पर भी हमें मेंशन इस तरीके का नहीं मिलता है, बट you can say कि नटराज की जो मूर्ति है, तो बेसिकली जो नटराज की मूर्ति है, मतलब बेसिकली ये स्टैच्यू जो कि बेसिकली चोला अंपायर में, अ, सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती थी, तो यहाँ पर जो है हमें कई सारे, अ, टेंपल मिले हैं जहाँ पर जो है इस तरीके की नटराज की स्टैच्यू रखी गई है, वहाँ पर मिली है, लाइक चोलेश्वर टेंपल हो गया या चिदम्बरम टेंपल हो गया। तो यहाँ पर हमें इस तरीके का मेंशन मिलता है। And based on that interpretation we can say कि this is significant, और you can say कि this is recorded in the, um, in these, uh, statues. जो हमारी, uh, तांडव डांस है वो यहीं पर हमें मेंशन मिलती है। सो इस तरीके से आपको आंसर ये अटेम्प्ट करना होगा। अगर मान लेते हैं कि कोई भी डांस फॉर्मेट आ जाती है, कोई भी आ सकती है, कालबेलिया आ सकती है या फिर कोई भी डांस फॉर्मेट आ सकती है, तो उसमें क्या है कि आपको यही चार फिलॉसफी बेसिकली फॉलो करना चाहिए। आंसर लिखने में आपको यही सारी चीज़ें, मतलब आपके पास में कोई ना कोई एक एग्जाम्पल होना चाहिए। एग्जाम्पल का मतलब हो गया कि ये आखिर में मेंशन कहाँ पे है, ये कहीं चीज़ लिखी है कि नहीं लिखी है, फिर क्या चीज़ है, ठीक है। तो एग्जाम्पल पता होनी चाहिए। प्लस एग्जाम्पल में अगर कहीं पर आर्किटेक्चर है, कहीं पर कोई अगर लिटरेचर है या कहीं संगीत है, इसकी म्यूज़िक फॉर्मेट है, तो वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा उस डांस का सिग्निफिकेंस क्या है, मतलब बेसिक फिलॉसफी उसकी क्या है, तो क्लासिकल डांस की जो भी बेसिक फिलॉसफी है वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, कि किस चीज़ को रिप्रेजेंटेशन, मतलब किस चीज़ को रिप्रेजेंट किया जाता है। अगर भक्ति से रिलेटेड है तो उसमें भक्ति किस चीज़ की की जा रही है, तो ये बेसिक फिलॉसफी आपको पता होना चाहिए। अब जैसे क्या होता है, जो डांस फॉर्मेट होता है वो किसी ना किसी एक चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। जैसे Kalbelia, it is actually showing, uh, snake movement दिखाई जाती है। सिमिलरली भरतनाट्यम या फिर इस तरीके के डिफरेंट डिफरेंट जो डांस फॉर्मेट है, किसी, किसी कोई फायर को दिखाता है, कोई वाटर के मूवमेंट को दिखाता है, तो ये बेसिकली आपको जो ये रिप्रेजेंटेशन है वो आपको पता होना चाहिए कि क्या चीज़ है। और लास्टली जो हमारे भरत मुनि है, नाट्यशास्त्र बेसिकली उनके बारे में आपको बताना ज़रूरी होता है। This is the main thing. और इस तरीके से आपको ये फिलोसफी मतलब कि आंसर राइटिंग करनी होगी जब भी Art and Culture से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है। तो आपके पास में चार पॉइंट्स हो गए and based on these four points you can easily write two hundred words. बहुत आराम से आप चीज़ों को दिखा सकते हैं। अब इस फिलॉसफी में ये जो चीज़ है जहाँ पर जैसे, अ, शिव पुराण में चीज़ें मिल गई, सो इस तरीके की नॉर्मली चीज़ें मिल जाती हैं, और इन केस अगर नहीं मिलती हैं तो फिर आप किसी रिलीजन से अटैच करके या फिर किसी ट्राइबल के साथ में अटैच करके, जैसा भी डांस फॉर्मेट है वैसा ही डांस फॉर्मेट आप यहाँ पर लिख करके दिखा सकते हैं। तो this would be the answer for these type of questions. Philosophy आप समझ गए होंगे कि हमें किस तरीके की फिलॉसफी फॉलो करनी है Art & Culture में जब भी डांस फॉर्मेट का क्वेश्चन आता है तो, ठीक है। अब हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, this next question is related with Chola के आर्किटेक्चर के बारे में बात करनी है। तो Chola architecture represent high watermark in the evolution of temple architecture. तो बेसिकली टेम्पल आर्किटेक्चर के बारे में ऑलरेडी आप लोगों ने देख रखा होगा। उसमें बेसिकली ये बताना है कि जो चोला आर्किटेक्चर है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन दिया गया है ये, अ, टेम्पल आर्किटेक्चर में। तो अब आप यहाँ क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी आपके जो आंसर लिखने का जो तरीका होना चाहिए, the structure, वो क्या होनी चाहिए। सबसे पहले आप बात कर लीजिए टेम्पल आर्किटेक्चर के बारे में। तो बेसिकली डेवलपमेंट ऑफ टेम्पल्स के बारे में टेम्पल आर्किटेक्चर हो जाएगी। तो जो टेम्पल आर्किटेक्चर है बेसिकली पांच फेजेस में, फाइव फेजेस में डेवलपमेंट हुआ है। जो फेज़ वन होती थी उसमें नॉर्मल दो ईंट लगा करके फिर अल्टीमेटली उसकी पूजा की जानी शुरू कर दी गई थी, एक छोटा सा कमरा बना दिया गया था। फेज़ टू में क्या है कि अब ये जो कमरा है बेसिकली वो एलिवेटेड प्लेटफॉर्म पे बना दिया गया था, जैसे धा-, झांसी का जो दशावतार मंदिर है। फिर उसके बाद से फेज़ थ्री में क्या होती है कि यहाँ पर जो विमान होता है, शिखर होता है, वो सब चीज़ें बनाई जानी शुरू कर दी गई। फोर्थ फेज़ में क्या होता है कि प्रॉपर जो होता है धर्मराज टेम्पल और इस तरीके की कैटेगराइजेशन होती है जो वो बनाई जानी, पांडव प्रथा ये सब शुरू कर दिया गया। और फिफ्थ फेज़ बेसिकली जो बंगाल में टेम्पल आर्किटेक्चर है, जैसे कि बुद्धिज़्म टाइप की, मोनास्ट्री टाइप की बनाई जाती है, वो आप फॉर्मेट दिखा सकते हैं। तो basically five format of the temple architecture ये शुरुआत में डेवलपमेंट होती है। अब आप ये बताएंगे टेम्पल आर्किटेक्चर के लिए बेसिकली दो डायनेस्टीज़ हैं जो कि बहुत ही, अ, सिग्निफिकेंट है, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज़ हैं। एक आप डायनेस्टी बोल सकते हैं पल्लवा, तो बेसिकली पल्लवाज ने काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया था, इन, इनफैक्ट मामल्ल शैली इन्होंने दिया था, तो this is Mamalla style इन्होंने एक दिया हुआ है। और दूसरे एक और साहब लोग हैं जिनका नाम है चोल, तो इन चोलोज ने भी, इन चोला ने भी जो है काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है टेम्पल आर्किटेक्चर में। तो ये इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन। अब आपको क्या है, जो इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है कुछ दिखाना भी तो चाहिए। तो बेसिकली क्या है, अब आप अपने आप को जस्टिफाई करेंगे बाय गिविंग सम एग्जाम्पल्स। अब यहाँ पर एग्जाम्पल्स में आपको पता होना चाहिए कि मतलब कौन-कौन से जो है टेम्पल वगैरह बनवाए गए हैं, तो आपको ये भी पता होना चाहिए बनवाया किसने है। तो आप एक टेबल बना सकते हैं और उस टेबल पे ही लिख सकते हैं, जैसे कि जो विजयालया थे, विजयालया बेसिकली जो, अ, चोल अंपायर के फाउंडर थे, इन्होंने ही जो है इस्टाब्लिश किया था। इन्होंने एक चोलेश्वर मंदिर बनवाया था, तो this is Choleshwar temple बनवा दिया था। अब इस चोलेश्वर टेम्पल के अलावा जैसे विजयालय के बाद हमारे एक परांतक साहब थे, तो ये परांतक साहब ने, this is Parantaka, Parantaka साहब ने तंजौर में बेसिकली एक टेम्पल बनवाया था जिसका नाम है चिदम्बरम टेम्पल, तो this is Chidambaram temple इन्होंने बनवा रखा था।
ठीक है। अब हमारे जो परांतक साहब हैं इनके बाद जो आते हैं, जैसे कि हमारे राजराज हैं, ये राजराज जो है बेसिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रूलर थे ये, और इन्होंने कई सारे टेम्पल बनवा रखे हैं। जैसे इसमें से एक राज राजेश्वर टेम्पल ही है, तो दिस इज़ राज, एक सेकेंड यार गड़बड़ हो गया, राज राजेश्वर टेम्पल हो गया, राजेश्वर टेम्पल हो गया, या इसी को बृहदेश्वर टेम्पल भी बोलते हैं। तो दिस इज़ बृहदेश्वर टेम्पल, को बहुत बड़ा है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज, अ, मतलब, अ, टेम्पल भी है, बृहदेश्वर टेम्पल भी इसको बोलते हैं। तो this is the main temple यहाँ पर राजराज ने बनवाया था, ठीक है। और बस यहाँ से आप ये बोल सकते हैं कि जो ये जो आर्किटेक्चर की एक फॉर्मेट थी वो हमें एक बड़े फॉर्मेट में देखने को मिलती है, और कहीं ना कहीं this is a high watermark, this is showing representing a high watermark in the evolution of temple architecture. दूसरी चीज़ आप यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि चोल, चोल की जो टेम्पल आर्किटेक्चर है ये तो आपने बता दिया कि these are the examples, but question is कि आखिर में ऐसा है क्यों, मतलब क्या इन्होंने किया जिसके कारण से वाटर मार्क किया गया। तो अब आप यहाँ दिखा सकते हैं कि चोलों में यहाँ पर टेम्पल आर्किटेक्चर बनाने के लिए कुछ टेक्निक्स यूज़ की गई थी, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो बेसिकली ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके बारे में आपको दिखाना होगा, जिसके कारण से हम लोग बोल सकते हैं कि वाटर मार्क एक पोजीशन दी जाती है चोल अंपायर को in terms of temple architecture. यहाँ पर होता क्या है, फर्स्ट थिंग फर्स्ट, यहाँ पर होता क्या है कि जो इनका पिरामिडल, अ, विमान होती है, तो जो विमानाज हैं वो बहुत लंबे लंबे, मतलब बहुत हाइट के होते हैं, बहुत ज़्यादा ह्यूज होते हैं। और प्लस साथ ही साथ में क्या है कि जो गोपुरम्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा मैसिव हैं। तो गोपुरम्स एंड विमानाज ये बहुत ह्यूज एंड मैसिव हैं। अब यहाँ पर देखिए इसके पीछे का साइंस क्या है, गोपुरम बहुत मैसिव है यार, एक सेकेंड। अब इसके पीछे का क्या रीज़न क्या था, फिलॉसफी क्या थी, होता क्या था, विमान और गोपुरम ये दोनों के दोनों पावर ऑफ, ठीक है, पावर हो गया, ये स्ट्रेंथ हो गया ऑफ किंग को दिखाना शुरू कर दिया था, मतलब ये सिग्निफिकेंट हो गया था। तो राजा अगर कोई भी युद्ध, कोई भी वॉर जीत करके आता था वो क्या करता था, विमान में एक लेवल और बढ़ा देता था, ठीक है। तो जो भी राजा आता था जीत करके आता था तो कहता था चलो भाई एक और, एक फिर एक मतलब एक लेवल और बढ़ा दो। तो इस तरीके से जो होता है ये जो विमान जितनी, जिसके मतलब टाइम पीरियड में जितनी बड़ी विमान हो गई वो पावरफुल, वो राजा उतना ही ज़्यादा पावरफुल है। तो कहीं ना कहीं ये पावर को सिंबल सिंबलाइज कर रहा था। तो this is basically symbol of, this is symbol of power या स्ट्रेंथ ऑफ जो भी किंग है। तो ये बेसिकली विमान को लेकर के बनाई जाती है चीज़ें। First thing is this thing. Second thing, यहाँ पर मतलब थाउजेंड्स ऑफ द पिलर्स बनाए गए थे, बहुत सारे जो होता है पिलर्स बनाए गए थे जो बेसिकली मंडप में बनाए जा रहे थे। तो यहाँ पर क्या है, जो मंडप था वहाँ पर थाउजेंड्स ऑफ पिलर्स बनाए जा रहे थे, मतलब बहुत ज़्यादा। अगेन ये भी जो होता है वेल्थ को दिखा रहा है। तो this is basically showing the wealth of the empire. तो वेल्थ को बेसिकली दिखाने के लिए ही काम किया जाता था। इसके अलावा यहाँ पर जो, अ, मतलब कह लीजिए कि जो टेम्पल थे ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ही साइड से जो होती है ये इंक्रीज कर रहे थे। तो यहाँ पर क्या है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों साइड से ही इनका एक्सटेंशन हो रहा था। So this is vertical side से। अब यहाँ पर क्या है, जो हॉरिजॉन्टल साइड है ये तो पल्लवाज में भी हुआ है, बट यहाँ पर वर्टिकल साइड में नहीं हुआ था, लेकिन यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ही चोला अंपायर में किया गया है। तो ये कहीं ना कहीं जो होता है एक बड़ा सिग्निफिकेंस अमाउंट ले रहा है। फोर्थ थिंग, यहाँ पर जो भी राजा होते थे, जो राजा होते थे या जो भी क्वीन होती थी, उनको भगवान का दर्जा दिया जाता था और उनकी टेंपल में एक आइडल बनाई जाती थी, मूर्ति मतलब एक मूर्ति बना करके रखी जाती थी, जो ये कहीं ना कहीं दिखा रहा है, this is showing that the position of king was equivalent to God. कहीं ना कहीं जो किंग है या क्वीन है उसको भगवान का दर्जा, देवता का दर्जा दिया गया था। तो this is the characteristics of temple architecture. अब यहाँ से आप ये बोल सकते हैं कि because of these मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स you can say कि इट इज़ रिप्रेजेंटिंग वाटर, मतलब high water mark in the evolution of temple architecture. ठीक है, so this is how you have to write. अब यहाँ पर आपको बेसिकली ये देखना है कि how we are maintaining the flow in the answer. सबसे पहले आपने क्या दिखा, इंट्रोडक्शन में टेम्पल आर्किटेक्चर के बारे में बताया, फिर आपने बताया कि ये जो टेम्पल आर्किटेक्चर है वो कितना ज़्यादा सिग्निफिकेंस किस वाले डायनेस्टी में था, फिर एग्जांपल्स आपने दिखा दिए जो चोला एम्पायर में था, फिर कैरेक्टरिस्टिक बता दिया कि भाई ये ये चीज़ें थी जिसके कारण से हम लोग बोल सकते हैं कि इनकी बड़ी अच्छी डेवलपमेंट हो गई थी। समझ में आ गया क्या है? किसी को कोई डाउट होगा तो अपने डाउट को जो है आप लोग पूछते रहिएगा। ठीक है, साइड में प्रीमियर हो रही है, वहाँ पर जो भी डाउट रहेगा उसको लिख देंगे, then we will try to answer that. Next जो क्वेश्चन हमारी आ रही है, this is related with Gandhara sculpture. This is Gandhara sculpture owing as much as to the Romans to the Greeks. अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि हमारे यहाँ पर जो स्कल्पचर सिस्टम है वो दो तरीके का था। तो this is sculpture system. ये जो स्कल्पचर सिस्टम था, एक था जिसको हम लोग बोलते हैं गांधारा स्कूल ऑफ आर्ट, तो this is Gandhara school of art, और दूसरा था जिसे हम लोग बोलते हैं मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट, तो this is Mathura school of art. अब इन दोनों के बी-, इन दोनों के पीछे का जो सिग्निफिकेंस है, मतलब इन दोनों में जो डिफरेंस है वो आपने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा कि यहाँ पर क्या-क्या डिफरेंस है। This is very much important for prelims examination. अब आपको पता होगा दिस इज इंडिजिनस, तो यहाँ पर ये जो हमारा मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट है दिस इज इंडिजिनस, लेकिन जो गांधारा स्कूल ऑफ आर्ट है ये इन्फ्लुएंस्ड है, this was influenced from western, west, influence of Greek या फिर जो भी है, मतलब वेस्टर्न आइडिया जो होता है यहाँ पर कहीं ना कहीं जो है वो इन्फ्लुएंस हमें देखने को मिल जाता है। अब इस गांधारा आर्ट में कई सारे हमें एलिमेंट मिले हैं जो कि रोमन से भी मैच करते हैं, तो दिस इज़ बेसिकली रोमन की एक इन्फ्लुएंस देखने को मिलती है, प्लस साथ ही साथ में ग्रीक की भी इन्फ्लुएंस देखने को मिल जाती है यहाँ पर। Now the main thing is कि आखिर में ये जो डेवलपमेंट है, मतलब कि जो इन्फ्लुएंस है वो किस तरीके का देखने को मिलता है। ग्रीक इन्फ्लुएंस हमें देखने को मिलती है क्योंकि यहाँ पर क्या है कि जो मूर्तियाँ बनाई गई हैं, जो स्टैचूज़ वगैरह बनाई गई हैं, वो कहीं ना कहीं गॉड की डिपिक्शन है, भगवान का दर्जा देती हैं। अब इस भगवान के दर्जे देने में सुंदरता पर, मतलब इसके ब्यूटिफिकेशन पर बहुत ध्यान दिया गया है।
ब्यूटिफिकेशन पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है। जैसे जो बाल होने चाहिए, हेयर्स होने चाहिए, वो वेवी टाइप के होने चाहिए, घुंघराले होने चाहिए, ठीक है। जो माथा होना चाहिए यानी कि जो आपका फोरहेड होना चाहिए वो बहुत ही ब्रॉड होना चाहिए। तो this is broad forehead हो गया, ठीक है, this is broad forehead. जो आँखें होती हैं वो बंद आँखें होती हैं। सिमिलरली सैंडल्स होते हैं। प्लस इसके अलावा जो आ, मतलब हेड है, हेड के चारों ओर एक मतलब कि सर्कम्बुलेटरी होती है, बेसिकली एक चक्र घूमते रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ जो होती है वो ग्रीक की सिग्निफिकेंस दिखाती है। This is the main thing जो कि हमें गांधारा स्कूल ऑफ आर्ट में जितने भी बेसिकली मतलब स्टैचूज़ वगैरह बनाए गए थे उसमें हमें देखने को मिल जाती है। हेराक्लिस की जो यहाँ पर हेराक्लिस की बेसिकली जो स्टैचू है उसी के सिग्निफिकेंट में उसी के हिसाब से ये सब चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं जो कि इंडियन, इंडियन आइडिया है। रोमन में क्या होता है कि यहाँ पर गॉड का डिपिक्शन नहीं किया गया है। गॉड के डिपिक्शन की जगह पर यहाँ पर जो होता है एक मैन, मैन ओरिएंटेड चीज़ें दिखाई गई हैं। तो यहाँ पर प्रैक्टिकल अप्रोच रखा गया है। तो this is practical, जबकि ग्रीक में क्या रखा गया है, आइडियल अप्रोच। तो this is ideal approach यहाँ पर, जबकि जो रोमन है यहाँ पर हमें प्रैक्टिकल अप्रोच देखने को मिलती है। और इन दोनों का सिग्निफिकेंस, इन दोनों का एक मिक्सचर हमें इस गांधारा स्कूल ऑफ आर्ट में देखने को मिलता है, जहाँ पर सबसे पहली जो मूर्ति बनाई गई थी वो बुद्धा की बनाई गई थी। तो इंडिया में, इंडिया में आप दिखा सकते हैं कि जो है बुद्धा की मूर्ति बनाई गई थी। अब जो बुद्धा की मूर्ति बनाई गई थी उसमें क्या है, एलिमेंट ऑफ आइडल होना चाहिए, एलिमेंट ऑफ कह सकते हैं भगवान का होना चाहिए। तो इसलिए बुद्धा की जो भी मूर्तियाँ बनाई गई थी उसमें मुद्रा सिस्टम दिया गया था। This is mudra system. अब आपको पता होगा कि बुद्धा में बेसिकली जो Mahayana, this is Mahayana sect जो है, महायान शाखा जो है, इसमें बोधिसत्व के बारे में बात किया गया है और बोधिसत्व के ही बेसिकली टेन मुद्रास के बारे में बात की गई है, टेन मुद्रास। और यही जो दसों मुद्रा हैं इन सब की स्टैचू बेसिकली इसी गांधारा स्कूल ऑफ आर्ट में बनाई गई है। अब महायान में क्या होता है कि they are depicting या they are, they are taking Buddha as God. ये लोग क्या है, बुद्धा को गॉड के तरीके से ट्रीट करते हैं और उनके अलग-अलग मूर्तियाँ अलग-अलग मुद्रास के फॉर्मेट में बना करके रखे हुए हैं। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ हमें जो इसका पूरा का पूरा जो सिग्निफिकेंस है या फिर कह सकते हैं इसकी जो पूरी जिस्ट है, इसके पीछे का जो पूरी फिलॉसफी है, वो हमें इसी रोमन और इसी ग्रीक कल्चर से देखने को मिलता है। सो the significant of इन दोनों का बोल सकते हैं कि जो अमलगमेशन है, इन दोनों का जो मिक्सचर है, वो हमें इस इंडियन स्कूल ऑफ आर्ट में देखने को मिलता है। और इंडियन स्कूल ऑफ आर्ट का नाम है Gandhara school of art. So this is basically Gandhara school of art. एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरा सिग्निफिकेंस आप यहाँ पर बोल सकते हैं कि ये दोनों के दोनों वेस्टर्न एरिया में है और जो गांधारा स्कूल ऑफ आर्ट है वो भी वेस्टर्न इंडिया में ही स्प्रेड किया था। तो this is western India.
इनफैक्ट जितने भी लोग आते हैं हमारे यहाँ पर इन्वेडर्स, जो भी हमारे यहाँ इन्वेडर्स आते हैं, जिसमें से जैसे शकाज हो गए, ठीक है, शकाज हो गए या कुशंस हो गए, ठीक है, सो दिस इज़ कुशंस हो गए, जितने भी इन्वेडर्स आते हैं सब के सब आए हैं कहाँ से, वेस्ट एरिया से ही, और वेस्ट एरिया के ही अपने कल्चर को ये लोग लेकर के भी आए हैं इंडिया में। तो ये जो वेस्टर्न इन्फ्लुएंस है हमें ये आर्ट फॉर्मेट में भी देखने को मिल जाती है, और इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं कि जो गांधारा स्कूल ऑफ आर्ट है वो somewhere it is amalgamation of Roman and Greeks. और इसी वजह से ओवरऑल यू कैन कंक्लूड कि Gandhara sculpture owed as much as to the Roman as to the Greeks. तो दोनों का ही हमें एक मिक्सचर देखने को मिलता है, दोनों ही सिग्निफिकेंस देखने को मिल जाती हैं। समझ आ गया क्या चीज़ है? Basically what you have to do, you have to connect all this philosophy with Buddha, ठीक है। तो बेसिकली बुद्धिज़्म का ये मेन क्वेश्चन हो जाएगा। और बट बुद्धा में क्या है, केवल आपको यूज़ करना है मुद्रास को, और उस मुद्रास को यूज़ करने के लिए यहाँ पर आप महायान सेक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो मेन फिलॉसफी है वो रोमन और ग्रीक की है, यही दोनों चीज़ों के बारे में दिखाना होगा। समझ आ गया क्या चीज़ है, कैसे लिखना है? देखिए Art & Culture में आपके पास जो कंटेंट होगा छोटा होगा, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, बट यही आपकी आर्ट है कि how you are managing your answer, अपने आंसर को कैसे मैनेज कर रहे हैं, क्योंकि यही इसके बीच के, इसके पीछे की पूरी फिलॉसफी है। These are the two point that you have to write in this question. समझ आ गया? बढ़ते हैं आगे। नाउ हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, this is related with Sufism. तो यहाँ पर क्या है, Sufi and medieval mystic saint failed to modify either the religious ideas and practices or the outward structure of Hindu Muslim society to any appreciable extent. सबसे पहले समझिए क्वेश्चन को कि क्वेश्चन पूछना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन है, ब्रेक करिए एक सेकेंड यार, हाँ क्वेश्चन को पहले ब्रेक करिए कि यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले यहाँ पर पूछा गया है Sufi and medieval mystic saints. अब आपको क्या है, सूफिज़्म के बारे में पता होना चाहिए कि हाँ ठीक है, व्हाट इज़ सूफिज़्म। सूफिज़्म में क्या है कि कई सारी क्या है धाराएँ आई थी, है ना, बहुत सारी चीज़ें हो गई थी, फिरदौसिया सम, मतलब धारा हो गई, या फिर कादरी कादम्बरी हो गई, ठीक है, अ, फिर इसी तरीके से आपकी, अ, चिश्ती संप्रदाय हो गया। तो हमारे पास क्या है, कई सारे सूफिज़्म के जो है सेक्ट्स हैं, उनके बारे में आइडिया होना चाहिए कि आखिर में कौन-कौन से सेक्ट्स हैं, ठीक है ना। अब इसमें क्या है, कुछ सेंट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, निज़ामुद्दीन औलिया, है ना, बहुत सारे लोग हैं, तो इस तरीके से। तो इस तरीके के आपको जो भी सूफिज़्म की जितनी भी, अ, मतलब कह सकते हैं कि कंट्रीब्यूटर्स हैं या फिर जो भी फॉलोअर्स थे जिस भी सेक्ट के, वो आपको एक आइडिया होना चाहिए। और in fact I would suggest you to, uh, draw a table here, एक टेबल ड्रॉ करके दिखा सकते हैं कि सूफिज़्म में कौन-कौन से लोग हैं। तो दिस इज़ बेसिक थिंग। अभी आंसर नहीं लिख रहे हैं, अभी हम लोग आंसर लिखेंगे तो अभी डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल अभी क्या कर रहे हैं हम लोग, क्वेश्चन को पहले ब्रेक कर रहे हैं और देख रहे हैं क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, और फिर उसके बाद से कंटेंट बिल्डअप, फिर हम लोग फ्लो ऑफ द आंसर बना लेंगे क्या आंसर लिखना चाहिए, ठीक है। तो पहले क्या है, सूफिज्म एंड जो मेडिवल मिस्टिक सेंट्स हैं दे फेल्ड टू मॉडिफाई। अब इनको क्या है, फेलियर दिखानी है, to modify either of the religious ideas and practices और the outward structure of Hindu Muslim society to any appreciable extent.
अब यहाँ पर क्या चीज़ है कि जो सूफिज़म है, सूफिज़म में अलग अलग इन्होंने संप्रदाय बना करके रखे। इसका मेन आइडिया क्या था, मतलब कि क्यों सूफिज़म इतना स्प्रेड हो रही थी, तो इसके पीछे का जो मेन आइडिया था वो था कि रिलीजन के अंदर में जो भी बुराइयाँ हैं, जो भी गलत चीज़ें हैं, उसको दूर करना चाहिए। तो बेसिकली एक तरीके का ये रिफॉर्म इन इस्लामिक आइडिया, इस चीज़ को लेकर के ये फैल रहा था। तो this is the main philosophy, main objective, main idea of Sufism. अब ये जो रिफॉर्म इन इस्लामिक आइडिया है, इसमें तमाम चीज़ें हैं। जैसे क्या है, सबसे पहला म्यूज़िक जो होती है वो प्रोहिबिटेड है, और यही लोग म्यूज़िक फॉलो भी करते थे, म्यूज़िक के थ्रू ही चीज़ों को रिफॉर्म करने की कोशिश करते थे। सेकेंड थिंग, पोर्ट्रेट करना चीज़ों को गलत होता है, तो पोर्ट्रेट करने को गलत बताया गया है, ठीक है। मतलब कि किसी बंदे की अगर आपको आकृतियाँ बनानी है वो चीज़ आप नहीं कर सकते हैं, you can not do that, that is prohibited in Islam. तो म्यूज़िक हो गया, पोर्ट्रेट हो गया, ठीक है, या फिर आप मतलब कोई भी आर्ट एंड आर्किटेक्चर से रिलेटेड कोई चीज़ कर रहे हैं जिसमें आ, मतलब कि आ, जिसमें लाइफ है, मतलब कि कोई भी ऐसी चीज़ आप नहीं बना सकते हैं जिसमें लाइफ का डिपिक्शन किया जा रहा हो, तो you can not depict the life here. तो ये जो कहीं ना कहीं पूरी की पूरी बातें हैं, ये जो उस टाइम के सूफिज़म के जो लोग थे, बेसिकली जो सूफिज़म फॉलो करते थे, वे they wanted to have some reform in their religion. उनके रिलीजन में जो होती है उसको रिफॉर्म करने के लिए चाहते थे। But the problem here was, Sufism में जो डिफरेंट डिफरेंट सेक्स निकल करके आया, वो एक्चुअल में क्या है कि खुद की जो फिलॉसफी थी रिफॉर्म को लेकर के, वो अपने आप में सब्जेक्टिव थी। कुछ लोग कहते थे, जैसे कादरिया संप्रदाय वगैरह के जो लोग थे, वो ये कहते थे कि नहीं, जो म्यूज़िक है मतलब दे वर हार्ड कोर, और उनका यही कहना था कि जो इस्लाम में बैन है we should not follow that, हमें वो चीज़ फॉलो नहीं करनी चाहिए। तो इस तरीके से ये सब्जेक्टिव होने के कारण से भी जो हमारे सूफ़ी या फिर जो भी मेडिवल मिस्टिक सेंट्स हैं, दे अगेन वो चीज़ जो होती है, आइडिया जो है वो उनका फेल हो गया था। तो उसके पीछे का जो आ, कह सकते हैं कि रीज़न है वो एक तो ये हो गया कि ये सब्जेक्टिव नेचर के थे, पहली चीज़। नंबर टू क्या हुआ, नंबर टू क्या हुआ कि यहाँ पर धीरे धीरे जो भी प्रैक्टिसेस थे, ठीक है, वो धीरे धीरे क्या है अमलगमेट होते गए, वो मॉडिफाई होते गए जो भी हिंदू रिलीजन है उनके साथ में। लेकिन क्या है कि मॉडिफिकेशन का जो एक तरीका था वो अभी भी हार्डकोर इस्लामिक ही था, इस्लाम को ही अल्टीमेटली यहाँ पर भी फॉलो किया जा रहा था। तो जो भी बेसिकली उस समय की प्रीचिंग्स थी उसी प्रीचिंग को ही फॉलो किया जा रहा था, इसमें कोई भी नई चीज़ें ऐड नहीं की गई थी, ठीक है। दूसरी चीज़ आप ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर सूफिज़म की जो भी सेक्ट, जो भी मतलब कह सकते हैं कि डेवलपमेंट हो रही थी, उस डेवलपमेंट का कोई इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर नहीं दिया गया, कोई भी इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर नहीं था। जैसे कोई घराना डेवलप हो जाए या इस तरीके का कोई भी इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर नहीं हुआ था। और इनफैक्ट जो भी मुगल्स लोग थे, मतलब कि जो भी किंग लोग थे, उनके भी सिमिलैरिटी नहीं दिखती है। कुछ लोग जो है चिश्तिया संप्रदाय को फॉलो किए थे, कुछ लोग फिरदौसिया संप्रदाय को फॉलो किए थे, कुछ लोग कादरिया को फॉलो किए हुए थे। तो कहीं ना कहीं ये जो आपस में डाइवर्सिटी है या फिर कह लीजिए कि फॉलो करने की जो आइडियोलॉजी है, अगर वो डिफरेंट रहेगी तो ऑब्वियसली इसकी जो मेन आइडिया है वो फॉलो नहीं हो पाएगा।
इसके अलावा जो सूफ़ी लोग थे वो basically lower section of the society से निकल करके आए थे, और lower section of the society से जब कोई निकल करके आएगा तो फिर उसकी बात कोई ज़्यादा फॉलो नहीं करता है। तो एक ये भी प्रॉब्लम आ रही थी जहाँ पर लोअर स्ट्राटा जो होता है वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा था बाकी लोगों के साथ में, तो ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम थी। अब जैसे यहाँ पर लोग रिफॉर्म के बारे में बात तो कर रहे थे, चौथी बात की रिफॉर्म के बारे में बात कर रहे थे, बट एक्चुअल में what should be the social custom, social custom क्या होना चाहिए, ये खुद भी फेल्ड टू अगेन इम्प्लीमेंट, ये लोग भी नहीं बता पाए कि आखिर में क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो ये बेसिकली आइडिया है अबाउट this, uh, question कि आखिर में क्या दिक्कतें हुई थी। तो यहाँ पर ये जो चार पॉइंट्स हैं, these are the main reasons, ये वो मेन आइडियाज़ हैं, मेन रीजंस है। इसके बारे में जो कुछ भी अभी हम लोगों ने डिस्कशन किया बस वही चीज़ लिखनी है। हम लोगों ने यहाँ पर बुलेट पॉइंट्स में लिख लिया है, बट इसके पीछे का जो एक्सप्लेनेशन है जो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया बस वही चीज़ लिखनी होगी। And again this is easy question, Sufism का बहुत ही easy part of the question है। बुद्धिज़्म और सूफिज़म हम लोगों ने Art & Culture के क्लास में डिस्कस किया है। तो जितने भी लोगों को अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है रिलेटेड विद बुद्धिज़्म और, um, दिस, uh, जैनिज़्म या फिर भक्ति मूवमेंट या फिर, uh, सूफिज़म, इस पूरी की एक लिस्ट बना करके तैयार करके बेसिकली डिस्कस किया गया है। So you can refer to that lecture and वहाँ पर आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। Next here is ancient civilization in Indian subcontinent differed from those of Egypt, Mesopotamia, Greece, and in that culture and tradition have been preserved with the breakdown to the present. शायद ये हम लोगों ने क्वेश्चन डिस्कस किया है, बट फिर भी चलिए ठीक है, एक बार फटाफट क्विक वे में देख लेते हैं। अब जैसे अगर हम लोग इंडियन में एंशिएंट सिविलाइजेशन को देखते हैं तो हमारे यहाँ पर बहुत सारी कल्चर थी। जैसे कि इंडिया में हम लोग बात कर रहे हैं तो इंडिया में बहुत सारी कल्चर थी, जैसे कि आप बोल सकते हैं कि एक तो इंडस वैली सिविलाइजेशन ही हो गई, इसके अलावा एक कल्चर चल रही थी जिसको हम लोग बोलते हैं सोथी कल्चर, तो this is सोथी कल्चर। इसके अलावा और भी मतलब कायथ कल्चर हो गई, या फिर आपकी झुका झुकर होती है तो this is झुका झुकर कल्चर हो गई, ठीक है, झुका झुकर कल्चर हो गया, ठीक है। तो बहुत सारी के इस तरीके की कल्चर्स चल रही थी जो हमारे एंशिएंट इंडिया की थी, अलॉन्ग विद, अ, बाहरी, जो बाहर की चीज़ें थी। अब जैसे क्या है इजिप्ट में, this is Egypt, यहाँ पर क्या है नाइल रिवर कल्चर चल रही थी, तो नाइल रिवर कल्चर यहाँ पर था। मेसोपोटामिया की मेसोपोटामियन कल्चर चल रही थी, तो this is Mesopotamian culture हो गया। और ग्रीस में फिर यहाँ पर ग्रीक कल्चर चल रही थी, तो this was the main culture here. अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, क्वेश्चन ये पूछा गया है कि जो एंशिएंट सिविलाइजेशन इन इंडियन सबकॉन्टिनेंट हम लोगों ने ये जो डिस्कस किया, this differed from those of Egypt, Mesopotamia and Greece, in that culture and tradition have been preserved without a breakdown to the present day. ये सारी जितनी भी कल्चर्स थी, अब जैसे इंडस वैली के बारे में आपको पता है तो बाकी सारी भी उसी हिसाब से आप पोर्ट्रेट कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो कल्चर्स हैं, इन कल्चर्स में क्या मिल रहा है, दोनों में एक डिफरेंस देख लेते हैं फटाफट। जो इजिप्शियन या मेसोपोटामियन है, ग्रीक कल्चर है, उसको मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ सेकंड फॉर्मेट में, एंड फर्स्ट फॉर्मेट में हम लोगों ने लिख लिया इंडियन वाला, ठीक है, या इसको एक बढ़िया लिख लेते हैं, this is Indian, और इसको लिख देते हैं नॉन इंडियन, नॉन इंडियन, ठीक है। अब जैसे ओके यार, अब जैसे यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं कि जो इंडियन कल्चर है ये क्या थी, अर्बन कल्चर थी, this was urban culture, जबकि नॉन इंडियन ये रूरल कल्चर थी। अगर हम इंडियन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर जो भी सील मिली है, मोहरें जो भी मिली हुई हैं, वो सब जो है मतलब कि मतलब स्क्वायर शेप में थी या फिर रेक्टेंगुलर शेप में थी। और जबकि यहाँ पर अगर बात करते हैं जो सील्स मिली हैं वो सब सिलेंड्रिकल नेचर की थी, तो सिलेंड्रिकल यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती हैं। इंडियन में अगर बात करें तो कोई भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन नहीं मिला है, मतलब टेंपल वगैरह ये सब नहीं मिलते हैं, इंस्टीट्यूशन नहीं मिला है, not found. और जबकि वही ईरानियन कल्चर या फिर जो ग्रीक या फिर इजिप्ट है, यहाँ पर क्या है हमें मिला है, तो यहाँ पर क्या कह सकते हैं, this is found here पर। यहाँ पर जो ईंट होती थी, मतलब जो ब्रिक होती थी, हम लोग वो बॉन्ड ब्रिक का इस्तेमाल करते थे, पक्की ईंटों का इस्तेमाल किया जाता था। यहाँ पर क्या था, अनबॉन्ड ब्रिक, तो this is unbond brick. तो ये बेसिकली क्या है, दोनों में बेसिक डिफरेंस है कि आखिर में क्या चीज़ें हैं। लेकिन फिर भी ये दोनों के दोनों एक दूसरे को जानते थे। इनफैक्ट जो है ट्रेड में मेंशन मिलता है, मंदसौर जो इंस्क्रिप्शन है वहाँ पर भी हमें मेंशन मिलता है, बहुत सारे इंस्क्रिप्शन है जहाँ पर जो है मेंशन मिला है। तो इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं कि this is the, uh, this is the thing through which we can say कि there are, there are multiple differences, in fact basic foundational difference है, but still they were, uh, they were recognised by each other. दोनों एक दूसरे को जानते थे, दोनों एक दूसरे को कह सकते हैं कि ट्रेड किया करते थे। Now the next and last question for today, आज के लिए जो होता है यही लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन is, क्या लिखा है, जो Mesolithic rock cut architecture of India है, this not only reflect the cultural life of that time but also refined, refined aesthetic sense comparable to modern painting. अब जैसे यहाँ पर क्या चीज़ है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए मीजोलिथिक रॉक कट आर्किटेक्चर है क्या। अगर हम अपनी हिस्ट्री को देखते हैं तो हमारी हिस्ट्री को आप तीन फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। एक आप बोल सकते हैं palaeolithic, so this is palaeolithic मतलब कि बहुत पुराना जो होता है। दूसरा होता है जिसे आप बोल सकते हैं this is Mesolithic, ठीक है। और तीसरा आप बोल सकते हैं नियोलिथिक, ठीक है, नियोलिथिक यानी कि नया कल्चर जो होता है उसको आप लोग बोल देते हैं नियोलिथिक। इस नियोलिथिक के बाद में अल्टीमेटली इंडस वैली सिविलाइजेशन होती है, फिर वैदिक कल्चर आ जाता है, ठीक है, this is वैदिक कल्चर। और इसी तरीके से फिर आगे जो मौर्य डायनेस्टी है, महाजनपद पीरियड है, ये सब चीज़ें फिर आगे अल्टीमेटली आ जाएंगी, डेवलप्ड हो जाएगा। अब यहाँ पर जैसे अगर बात करते हैं पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक या नियोलिथिक, यहाँ पर क्या है, जो ह्यूमन है बेसिकली वो कुछ नहीं जानता है, और यहाँ पर ह्यूमन जो है वो बेसिकली आदिमानव टाइप का है, ठीक है। मीजोलिथिक में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर क्या है कि ये लोग ग्रीनरी जो है वो स्टोर करना शुरू कर दिए गए थे। ग्रीनरी बेसिकली मतलब कि जो खाने पीने की चीज़ें वो स्टोर करना शुरू कर दिए थे।
इसके अलावा जो भी इनके पास में वेपन्स थे, ठीक है, वो क्या है कि एक तरीके से छुरे टाइप की चीज़ें होती हैं जो पत्थरों से घिस घिस कर बनाई जाती हैं, वो सब बेसिकली ये लोग रखे हुए थे। तो ये भी आपके पास में चीज़ें मीजोलिथिक की आ जाती हैं। तीसरी चीज़ क्या है, यहाँ पर एनिमल का हमें सिग्निफिकेंस मिलता है, मतलब एनिमल जो है इनके पास में रहता था, उसी के हिसाब से ये लोग भी चलते थे। प्लस यहाँ पर आ, मतलब कह सकते हैं चॉपर, चापर एक आ, मतलब कह सकते हैं कि आ, एक तरीके का जो है कल्चर था। मतलब यहाँ पर जितनी भी वेपन्स वगैरह बनाए गए देवर चॉपर टाइप की, चॉपर टाइप की, मतलब कि चिप चॉपर होती है ना, जैसे जैसे आप चाकू वगैरह से काट लेते हैं, तो उस तरीके का ये वेपन के कारण से, मतलब जो भी इनके खाने पीने या जो भी इन्होंने हड्डियों से या फिर जो है पत्थरों से जो भी अपने हथियार बना रखे थे, उसी के कारण से इनका नाम जो होता है चॉपर कल्चर पड़ जाता है। तो यहाँ पर हमको देखने को मिलता है this is very backward thing. लेकिन फिर आगे नियोलिथिक में क्या होती है, यहाँ पर क्या है कि जो व्हील है उसका इस्तेमाल करना शुरू हो जाता है और इस तरीके से यहाँ पर बर्तन वर्तन बना करके फिर रखना शुरू कर दिए जाते हैं, ग्रेनरीज वगैरह, एग्रीकल्चर वगैरह शुरू कर दिया जाता है। और एग्रीकल्चर होता है तो फिर यहाँ पर क्या है कि बेसिकली गेहूँ और जौ उगाया जाता है, ये सब चीज़ें बेसिकली यूज़ की जाती हैं। लेकिन खैर ये सब तो बेसिक हो गया। इनफैक्ट ये सब इंट्रोडक्शन में आप डाल सकते हैं, you can make a table here and based on that you can compare the all three, मतलब यहाँ पर जो भी तीनों एजेस हैं उसके बारे में कंपेयर कर सकते हैं। बट यहाँ पर जो मेन फिलॉसफी है, मेन क्वेश्चन है वो ये है कि इनकी अल्टीमेटली क्या है, rock cut architecture basically painting को लेकर के बताना है। अब आपको पता है यहाँ पर क्या है, एक बेलन घाटी थी, बेलन वैली थी मिर्ज़ापुर में, बेसिकली this is Mirzapur. यहाँ पर हमें कुछ पेंटिंग के मतलब रिमेन्स मिले हैं, लेकिन जो मेन है वो है Bhimbetka. This is Bhimbetka caves. जो भीमबेटका केव्स है यहाँ पर हमें बहुत सारी पेंटिंग वगैरह मिली हुई है। तो भीमबेटका में और बेलन वैली, बेलन वैली, इन दोनों जगहों पर हमें मेंशन मिल जाता है। अब यहाँ पर जो पेंटिंग्स मिले हैं वो बेसिकली एनिमल्स के बारे में है, ठीक है, जो सिग्निफिकेंस के बारे में बात कर रहे हैं एनिमल्स की है। प्लस कहीं ना कहीं जो ह्यूमन इंटरेक्शन है, ह्यूमन इंटरेक्शन उसके बारे में भी है, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में है, तो this is human animal conflict के बारे में है। प्लस यहाँ पर जो आप कह सकते हैं जो पेंट यूज़ किया गया है एंड पेंट यूज़ करने के लिए जो ब्रश यूज़ की गई या फिर जो टूल यूज़ किया गया है वो भी अपने आप में बहुत प्रिमिटिव है and this is again very different. दो तरीके अपनाए जाते हैं, गीला करके, जैसे आपका जो फ्रेस्को टेक्निक होता है, कुछ उस तरीके की टेक्निक हमें यहाँ पर भी देखने को मिली है, तो फ्रेस्को टेक्निक भी हमें देखने को मिला और मूरल स्टाइल भी देखने को मिला है। तो मूरल स्टाइल भी यहाँ पर, हालांकि ये लोग जानते नहीं थे मूरल और जो ये फ्रेस्को है, but still they were following that. तो ये दोनों के दोनों कल्चर हमें देखने को मिल जाते हैं इन आवर मीजोलिथिक। अब आप यहाँ पर ये बताएंगे कि जो ये हमारा मीजोलिथिक कल्चर था rock cut, this not only reflect the cultural life of time but also refinement, एक फाइन एस्थेटिक सेंस थी।
अब यहाँ पर क्या है, ये क्या ये कल्चरल लाइफ को दिखा रहा है? तो यस, ये कल्चरल लाइफ को दिखा रहा है बिकॉज पीपल वर नोमैडिक, और पीपल जो होते हैं बेसिकली वो जानवरों पर ही जो है डिपेंडेंट थे और उसी के बेसिस पर अपना खाना पीना करते थे। और इस कारण से एनिमल की फ़ोटो मिली है, ह्यूमन इंटरेक्शन की फ़ोटो मिली है and animal, uh, human animal conflict की फ़ोटो मिली है। यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट लिखना छूट गया है। So this is basically conflict, तो इसके बारे में हमें मेंशन मिल जाता है। तो these three things we are you can say कि ये कल्चरल लाइफ को दिखा रहे हैं। दूसरी चीज़ है कि this is fine aesthetic sense compare to modern painting. अब जैसे पेंट एंड टूल के बारे में हो गया या फ्रेस्को टेक्निक हो गया, मुरल टेक्निक, ये सब क्या है, दीज आर द टेक्निक्स. और ये एस्थेटिक सेंस को दिखा रहे हैं कि उस समय के लोगों को कितनी एस्थेटिक सेंस हुआ करती थी। और यही जो एस्थेटिक सेंस है हम लोग आज की डेट में मॉडर्न पेंटिंग में यूज़ भी करते हैं। और यू कैन से कि अगर हम लोग उस समय को आज के समय से कंपेयर करें and the technology and the understanding that we are having, we can overall conclude कि जो मीसोलिथिक रॉक आर्किटेक्चर की जो भी पेंटिंग है, जो भी वहाँ पर कह सकते हैं कि टेक्निक्स या जो भी, अ, इंटेलिजेंस यूज़ की गई है, वो मच बेटर देन आज की डेट की मॉडर्न पेंटिंग की, अ, अ, कंपेरेबल में काफ़ी जो है अच्छी है। तो ये चीज़ होगी इस क्वेश्चन का answer. And this is the thing that you have to follow basically. आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले इंट्रोडक्शन में दिखाना है हिस्ट्री के बारे में। तो हिस्ट्री, फिर एक आप टेबल बना कर सक-, बना सकते हैं जैसे अभी हम लोगों ने बनाया। बाकी यहाँ पर आप कुछ एग्जांपल्स यानी कुछ साइट्स का नाम लिखेंगे ताकि एक फैक्ट भी हो जाना चाहिए कि कहाँ से आखिर क्या हो रही है। और फिर अल्टीमेटली इसके पीछे की जो भी फिलॉसफी है उसके बारे में डिस्कस करेंगे और फिर अल्टीमेटली दिखाएंगे कि यहाँ पर कल्चरल लाइफ क्या है, तो this would be cultural life, और यहाँ पर एस्थेटिक लाइफ क्या है उसके बारे में आप दिखा देंगे। And that and after all this you will conclude your answer. और कंक्लूड करने के बाद में आप यही बोलेंगे कि येस, यहाँ पर सेंस जो होता है हमें काफ़ी डिफरेंट देखने को मिलती है और कहीं ना कहीं वी कैन से उस समय, उस समय को ध्यान में रखते हुए, उस समय की अंडरस्टैंडिंग को ध्यान में रखते हुए वी कैन कंक्लूड दैट उस समय की जो पेंटिंग टेक्निक थी, उस समय की जो पेंटिंग स्टाइल थी, that was much better than आज की डेट वाली जो है। समझ आ गया क्या चीज़ है? सो बेसिकली हम लोगों ने छः क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, बाकी और भी हमारे पास हालांकि क्वेश्चंस हैं, बट, uh, इस, uh, जो क्वेश्चंस हैं इनको हम लोग डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। प्रॉब्ली नेक्स्ट क्लास में हम लोग ख़त्म भी कर लेंगे या फिर उसके एक और नेक्स्ट क्लास लग सकती है और इस तरह से ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। आइडिया बिहाइंड इज, हम लोग ये जो डिस्कस कर रहे हैं इसमें आइडिया बिल्कुल ये नहीं है कि आप चीज़ों को याद करें। The only idea here is कि how to write answer and how to manage content, art and culture specially क्या होना चाहिए, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आपको कंटेंट, क्योंकि बहुत कंटेंट आप आर्ट एंड कल्चर में प्रिपेयर नहीं कर सकते, ऑलरेडी जो होता है बहुत ज़्यादा इसमें, अ, कॉम्प्लेक्सिटी होती है, बहुत सब्जेक्टिव होती है, बहुत लिमिटेड नॉलेज होती है। But the only thing here is यहाँ पर आप यही कर सकते हैं कि आप चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। So that is the thing, और ये चीज़ फॉलो करिए और कहीं कोई डाउट रहेगा तो आप लोग जो है अपने डाउट को पूछ सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, टेलीग्राम कर सकते हैं। और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you so much.